असलाम लेकुम वीवर्ज कोकिंग विद समन बिलाल में आप सब को खुशामदीद कहती हूँ अमीद है अल्ला के करम और फजल के साथ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे वीवर्ज चाकलेट ब्राउनी खुसुसान बच्चे तो बहुत ही शोक से खाते हैं अब आपको बेकरी से ब्राउनी लाने की हर्गिस भी जरूरत नहीं है मैं आप से शेयर करने वाली हूँ ब्राउनी की आसान तरीन रेसिपी जो आप चंद मिंटों में बना कर अपने बच्चों को खुश कर सकते हैं तो चलिए बनाते हैं जट पर तियार होने वाली चॉकलेट ब्राउनी जो रेसिपी में आपको बताने वाली हूँ वो एक ब्राउनी की है आप इसको मल्टिप्लाइ मत कीजिएगा सबसे पहले हम इस साइज का बाउल लेंगे उसमें डालेंगे तीन चमच शूगर पाउडर आप घर में मौझूद शूगर को ग्राइंड करके उसका भी शूगर पाउडर बना सकते हैं मैदा लेंगे एक खाने का चमच कोको पाउडर लेंगे दो खाने के चमच एक अंडा डालेंगे एक ब्राउणी में सिर्फ एक ही अंडा जाएगा और फिर डालेंगे हम साड़े तीन चमच खाने के कोकिंग ओयल और इसको हम अच्छे से बीट करेंगे अगर आपके पास बीटर है तो आप उससे कर लें और अगर नहीं है तो ये देसी बीटर भी चलेगा और अगर ये भी नहीं है तो आप इसको चमच से भी कर सकते हैं आपने इसको 6-7 मिनट अच्छे से बीट करना है 6-7 मिनट होके हैं मुझे इस मिक्सचर को बीट करते हुए ये देखें बिल्कुल एक क्रीम की शकल में हो चुक है ये और बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है थोड़ा सा और बीट करेंगे आपने इस बात का ख्याल रखना है कि इसमें गुटलिया ना बने मैं आप सब की तहे दिल से शुकर गुजार हूँ कि आप सब ने जिस तरह आप मुझे अपनी महबतों से नवाजा है वो नहायत काबले दीद है आप सब मेरे लिए मेरी फैमली की तरह हैं आपकी यही महबतें और सपोर्ट मुझे आगे लेकर जाएगी हमारा मिक्स्चर रेडी हो गया है यह देखें अब हम इसको किसी दूसरे बाउल में डालेंगे इस बाउल के अंदर कुकिंग ऐल लगा लिया अब यह मिक्सर जो है हम इसमें डाल देंगे मैंने इस बाउल पे आईल लगा के और ब्राउनी का तमाम मिक्स्चर इसमें डाल दिया चलिए अब इसको माइक्रो वेव करते हैं हम इस Mixture को 2 मिनट के लिए माइक्रो वेव करेंगे हमारे 2 मिनट पूरे हो चुके हैं अब हम चेक करते हैं हमारी Brownie रेडी हुई है के नहीं वाउ हमारी कमाल की ब्राउनी तयार हुई है कितनी सॉफ्ट है अब हम इसको इस प्लेट में निकालेंगे अब हम इस पर थोड़ा सा चॉकलेट सीरम डालेंगे अगर यह आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं आप सिम्पल इस तरह से भी खा सकते है मेरे बच्चों को तो ब्राउनी बहुत पसान्द है वसुसन चोटी बेटी को तो बहुत ज़्यादा पसान्द है यह मैंने उसी के लिए बनाई थी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों से शेयर करें और जल्द ही किसी नही रेसिपी के साथ मुलाकात होगी अल्ला हाफीज यम्मी यम्मी यम्मी